Audio Jungle.
मैं खालिद खान Sap World News में आपका स्वागत है। आइए नजर डालते हैं दिन भर की बड़ी खबरों पर।
बिजनौर आज दिनांक 4 दिसंबर 2021 को जमात उलेमा ए हिंद के राष्ट्रीय अध्यक्ष एवं भाजपा के वरिष्ठ नेता जी मौलाना सोहेब कासमी जी के बताए आदेश व निर्देश पर नेशनल सेक्रेटरी एवं पश्चिम उत्तर प्रदेश प्रभारी एवं उत्तराखंड प्रभारी माननीय कारी जलील चिश्ती एवं माननीय मोहम्मद अमीर जमात उलेमा ए हिंद के इंचार्ज पश्चिम उत्तर प्रदेश एवं रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया आठ वले के जिला अध्यक्ष जिला बिजनौर से माननीय मोहम्मद अमीर भाजपा जिला कार्यालय बिजनौर पहुँचे और माननीय जिला अध्यक्ष भाजपा महोदय सुभाष वाल्मीकि जी से मुलाकात हुई और गुलदस्ता भेंट किया एवं एक दूसरे का स्वागत किया और बैठक में नफरत खत्म करके मोहब्बत का माहौल बनाने का पैगाम दिया है और हिंदू मुस्लिम भाईचारा एकता का पैगाम दिया और जिला बिजनौर को और मजबूत और अच्छा बनाने के पैगाम दिया। माननीय मौलाना सोहेब कासमी जी जो जमात उलेमा हिंद के राष्ट्रीय अध्यक्ष एवं भाजपा वरिष्ठ नेता जी के बताए आदेश निर्देश पर माननीय कारी जलील चिश्ती और दूसरे समाज सेवक माननीय मोहम्मद अमीर एवं हाफिज बहार आलम जिला अध्यक्ष एवं ग्राम अध्यक्ष मुंढाला मेहताब भाई जमात उलेमा ए हिंद के साथ घूम रहे उत्तर प्रदेश में जो कि मौलाना सुहेब कासमी जी की दुआओं से चल रहे हैं। जमात उलेमा ए हिंद के नीतियों को घर घर पहुँचाने का इरादा बनाया है और जमात उलेमा हिंद के इंचार्ज पश्चिम उत्तर प्रदेश एवं रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया आठवले के जिला अध्यक्ष माननीय मोहम्मद अमीर एवं समस्त जमात उलेमा ए हिंद के सिपाहियों ने माननीय गृहमंत्री महोदय अमित शाह जी का जन्मदिन के अवसर पर उनको बहुत बहुत मुबारकबाद दी और माननीय मोहम्मद अमीर ने बताया। जमात उलेमा ए हिंद एवं आरपीआई आठ वल्ले एवं बाबा साहब अंबेडकर जी के बताए गए रास्ते पर उत्तर प्रदेश में तन मन धन से मेहनत कर रहे हैं। मेरे साथी कंधे से कंधा मिलाकर कारी जलील चिश्ती साहब जो दिल्ली से उत्तर प्रदेश में लगातार आना जाना हो रहा है और गांव-गांव जाकर के जमात उलेमा ए हिंद की का मकसद समझा जा रहा है और एक दूसरे के दुख तकलीफ में आना जाना हो रहा है। जैसे कि 4 नवंबर को ग्राम संभल हेड़ा थाना ककरोली जिला मुजफ्फरनगर मोहम्मद इस्लाम मरहूम की मौत में शामिल हुए। उसके बाद 10 नवंबर 2021 को गांव भागूवाला विधानसभा नजीबाबाद में पहुंचकर मुफ्ती सलमान जी के नेतृत्व में मदरसा अरबिया उलूम शाही में मौजूद लोगों के बीच चर्चा हुई और समझाते हुए इसी तरह 14 नवंबर 2021 को ग्राम मनोहर वाली मौलाना शहजाद व मौलाना अशफाक एवं कारी तालिब जी के नेतृत्व में पब्लिक स्कूल में एक सभा हुई और उसी गाँव में विधानसभा धामपुर अचानक एक्सीडेंट में हुई मौत मोहम्मद इस्लाम 40 वर्ष पुत्र मोहम्मद नलवा जी की मौत में भी शरीक हुए। उसके बाद 15 नवंबर 2021 को मौलाना इस्माइल एडवोकेट उनका स्कूल फैज आम पब्लिक स्कूल अफजलगढ़ में एक छोटी सी सभा हुई। उसके बाद 16 नवंबर 2021 को कस्बा बछरावा जिला अमरोहा पहुँचे और अकील 35 वर्ष मरहूम पुत्र श्री कपिल जी के इंतकाल में शरीक हुए। उसके बाद 22 नवंबर को ग्राम चितावर विधानसभा नगीना में हसीन उद्दीन जी के नेतृत्व में एक छोटी सी सभा हुई। उसके बाद 29 नवंबर 2021 को हमारे समाजसेवी डॉक्टर नफीस गुलरेज जमात उलमा ए हिंद के प्रदेश उपाध्यक्ष जी के नेतृत्व में उनके आवास पर नूरपुर में एक सभा हुई। उसके बाद 3 दिसंबर 2021 को जनपद बिजनौर वासियों की समस्या को लेकर माननीय मोहम्मद अमीर जिलाध्यक्ष आरपीआई बिजनौर से दिल्ली पहुँचे। माननीय डॉक्टर रामदास आठवले सामाजिक न्याय और अधिकारिता राज्य मंत्री भारत सरकार जी के आवास सफदरगंज 11 रोड पर कुछ समस्याओं को लेकर उनको अवगत कराया। बिजनौर से पुष्कर सिंह की रिपोर्ट।
हर खबर को सबसे पहले जानने के लिए जुड़े रहें Sap World News से। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करना ना भूलें।